Hello friends, welcome to our channel stitching with Reena. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी अफगानी सलवार की कटिंग करना। तो इसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है और ये जो कपड़ा है ये सवा दो मीटर कपड़ा है। इसमें हम बेल्ट वाले अफगानी सलवार की कटिंग करेंगे। तो अगर जो आपको बिना बेल्ट की इलास्टिक वाली सलवार बनाना सीखना है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाके सीख सकते हैं। और यहाँ पे ये जो कपड़ा है ये डबल फोल्ड में है, ये देखिए ये लंबाई में डबल फोल्ड है इस तरह से। तो इसको ऐसे ही हम फोल्ड रहने देंगे और इसके बाद इसको हम यहाँ से चौड़ाई में भी फिर से फोल्ड कर लेंगे। तो डबल फोल्ड में था, इसको फिर से फोल्ड कर लिया तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड में। ये देखिए इस तरह से हमें एक बार लंबाई में और फिर से चौड़ाई में फोल्ड करके रख लेना है। तो इसको हमने इस तरह से रख लिया है और खुला साइड हमने बाहर के साइड में रखा है। अब सबसे पहले हम यहाँ पे इसके पार्ट की कटिंग करेंगे। तो हमें जो सलवार की लेंथ रखनी है वो रखनी है चालीस इंच, मोहरी नीचे की रखनी है छः इंच की और इसकी जो आसन है वो है थर्टीन इंच। तो इसी मेजरमेंट से ही हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ऊपर की साइड हमें जो बेल्ट रखनी है वो रखनी है छः इंच। छः इंच की हमारी बेल्ट हो गई और तीन इंच हम ले लेंगे जो हम नीचे की साइड पोछा बनाएंगे उसके लिए। तो टोटल हो गया नौ इंच। तो नौ इंच हम ऊपर की साइड में निकाल देंगे और इसके बाद यहाँ पे हम इसकी लंबाई का निशान लगाएंगे। तो हमें इसकी जो लंबाई रखनी थी वो रखनी थी फोर्टी इंच। तो यहाँ पे फोर्टी इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। और एक इंच हमें यहाँ पे मार्जिन लेना है जो कि नीचे की साइड हम आधा इंच रखेंगे और आधा इंच ऊपर की साइड में। तो यहाँ पे वन इंच हम और बढ़ा लेंगे। तो यहाँ पे निशान लगा लेंगे हम फोर्टी वन इंच पे। तो इस तरह से देखिए हमने ये निशान लगाया है। नौ इंच हमने ऊपर को निकालते हुए फोर्टी वन इंच पे निशान लगाया है इस तरह से। और इस निशान को ऐसे बराबर में लगाते हुए इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। ये इस तरह से हमें इसको सीधा कर लेना है। तो ये तो हो गया इसकी लंबाई का निशान। अब हमें यहाँ पे लेना है इसका आसन। तो देखिए छः इंच तो हमारा बेल्ट में हो जाएगा और हमें जो रखना है वो रखना है थर्टीन इंच का आसन। तो छः इंच की हमारी बेल्ट हो जाएगी और सेवन इंच हमें यहाँ पे ले लेना है और एक इंच हम यहाँ पे इसमें मार्जिन ऐड करेंगे। तो हम टोटल ले लेंगे यहाँ पे एट इंच। और अगर जो आप चौदह इंच का आसन रखना चाहते हैं तो आप, आप यहाँ पे नौ इंच पे निशान लगाइएगा। तो यहाँ पे मैंने एट इंच पे निशान लगा लिया। तो ये हो गया इसके आसन का निशान। अब नीचे की साइड में हमें लगाना है इसकी मोहरी का निशान। तो मोहरी हमें रखनी है छः इंच की। छः इंच हमने ये मोहरी का लिया और छः इंच हम और इसमें ऐड करेंगे जो कि हम नीचे की साइड में प्लेट डालते हैं उसके लिए। अगर जो आप ज़्यादा भी रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमने छः इंच एक्स्ट्रा लिया है इसकी हमारी प्लेट्स हो जाएंगी और छः इंच की हमारी मोहरी बनके रेडी हो जाएगी। और इसमें सिलाई के लिए भी हमें एक इंच मार्जिन ऐड कर लेना है।
तो यहाँ पे टोटल हो गया थर्टीन इंच। तो ये देखिए थर्टीन इंच पे यहाँ पे इस तरह से हमने ये निशान लगा लिया है। अब इस निशान को हमें आसन से मिलाते हुए ऐसे रखना है और यहाँ पे इस तरह से सीधा निशान बना लेना है। ये देखें इस तरह से ये निशान हमने लगा लिए हैं। अब इन्हीं निशानों पे ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये जो हमारे दोनों पार्ट थे ये दोनों कट के रेडी हो गए हैं। ये देखिए इस तरह से ये हमारे दो पार्ट कट के रेडी हुए हैं। और अब इसको हम कर देंगे साइड में। और ये देखिए जो साइड से कपड़ा बचा हुआ था इससे हमें करनी है इसके बेल्ट की कटिंग। तो इसको हमने एक साइड से लिया और यहाँ पे इसको हम इस तरह से डबल फोल्ड करके रख लेंगे। और अब हम निशान लगाएंगे यहाँ पे इसके कमर की चौड़ाई का। तो कमर है हमारी तीस इंच। तीस इंच में हमने छः इंच की लूजिंग दी है। आपकी जितनी भी कमर है उसमें पाँच या छः इंच की लूजिंग देके आप इसको कट कर सकते हैं। तो हो जाएगा थर्टी सिक्स इंच। तो थर्टी सिक्स का हमें यहाँ पे हाफ लेना है जो कि होगा एटीन इंच यानी कि अट्ठारह इंच। तो यहाँ पे हम अट्ठारह इंच पे एक निशान लगाएंगे और एक इंच इसमें हम और लेंगे जो कि हम दोनों साइड में सिलाई मार्जिन के लिए लेंगे। तो यहाँ पे हमने ये निशान लगाया उन्नीस इंच पे। इस तरह से हमने उन्नीस इंच बेल्ट की चौड़ाई रखी है। इस निशान को ऐसे लगा के इसको हम सीधा कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो बेल्ट की हमें लंबाई रखनी थी वो रखनी थी छः इंच की। तो सबसे पहले ऊपर के साइड में हमने डेढ़ इंच लिया है नेफा के लिए। तो इस तरह से ये हमने डेढ़ इंच पे निशान लगाया और इसको हम सीधा करेंगे यहीं से। तो ये तो हो गया हमारा नेफा के लिए जो हम ऊपर की साइड में फोल्डिंग के लिए लेंगे। और इसके बाद हमने यहाँ पे ये लिया है सिक्स इंच की बेल्ट जो हमारी ये कंप्लीट बन के रेडी हो गई इस तरह से। और आधा इंच जो हमारा नीचे की साइड में बचा हुआ है इसमें हम जो हमने सलवार के पैनल कट किए थे, जो हमने पार्ट कट किए थे वो जोड़ेंगे। तो उसके लिए हमने इसको लिया है। और इसी तरह से हम इसके बेल्ट की भी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए, और यहाँ पे जो ऊपर की साइड में ये जॉइंट है इसको भी हम ऐसे कट कर देंगे। तो ये हमारे बेल्ट की भी कटिंग हो गई है। और अब यहाँ पे देखिए साइड से ये जो कपड़ा निकला हुआ है इसको हम ऐसे ही सीधा मिलाते हुए रख लेंगे और इसको भी हम ऐसे बराबर से कट कर लेंगे। तो ये हमारा जो हम नीचे का पोंछा बनाएंगे उसके काम में आ जाएगा। तो इसकी जो चौड़ाई है वो है सेवन इंच की और इसको हम इस तरह से फोल्ड करके जब लगाएंगे तो दोनों साइड से आधा इंच का मार्जिन निकल जाएगा और तीन इंच का हमारा पोंछा बनके रेडी हो जाएगा।
तो ये देखिए इस तरह से इसके सलवार की कटिंग हो गई है। ये हो गए इसके दोनों पैनल और ये हो गई हमारी बेल्ट और जो हमने नीचे के पोंछे का कपड़ा कट किया था ये हो गया। इससे हम इसके नीचे की मोहरी बना लेंगे। तो अगर जो आपके पास इतनी चौड़ाई में कपड़ा नहीं निकलता तो आप इसमें साढ़े तीन तीन इंच के पीसेस भी कट करके ले सकते हैं। दो पीसेस से एक पोछा बना सकते हैं।
इसकी सिलाई मैं आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी और उसका लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से जाके इसकी सिलाई भी करना सीख सकते हैं। तो आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिएगा।
Thanks for watching my video.